Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारी Chhattisgarh Excise Act 1915 यानी कि छत्तीसगढ़ आबकारी अधिनियम 1915 का एक और वीडियो लेक्चर। ये इस वीडियो लेक्चर सीरीज का चौथा वीडियो लेक्चर होने वाला है। इससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था? इससे पहले हमने एक्साइज एक्ट का चैप्टर 2 और चैप्टर 3 डील किया था। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आपको हमारी इसी प्लेलिस्ट में वो वीडियो मिल जाएगा। आप पहले उसको रेफर कर लीजिए तो आपको ये चैप्टर समझने में और भी ज्यादा आसानी होगी। आज के हम चैप्टर 4 को पूरा खत्म करने वाले हैं ऐसा नहीं है, हम केवल शॉर्ट वीडियोस में समझेंगे क्योंकि हम इस चैप्टर को दो पार्ट में स्प्लिट करेंगे। इसका अगला वीडियो भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। आज हम समझने वाले हैं सेक्शन नंबर 18 ए तक, क्योंकि उसके बाद रेफरेंस थोड़ा अलग है। तो शुरुआत करते हैं चैप्टर नंबर 4 की, जो कि है छत्तीसगढ़ एक्साइज एक्ट का, जो कि बात करता है मैन्युफैक्चर, पोजेशन एंड सेल की, विनिर्माण, कब्जा तथा विक्रय। मैन्युफैक्चर का मतलब होता है किसी चीज को बनाना, पोजेशन का मतलब होता है अपने कब्जे में रखना यानी कि अपने पास रखना, और सेल का मतलब हम सबको पता है बेचना, उसको कहते हैं सेल। तो इस चैप्टर में यही सब चीजें डील करी गई है। कुछ इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शंस भी हैं इस चैप्टर के अंदर जो कि सबसेक्शन के फॉर्म में हमें मिलते हैं, तो उनको भी हम देखते चलेंगे। चलिए समझना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बेयर एक्ट को रीड करेंगे और उसके बाद हमारी जो सिंप्लीफाइड टेबल्स और जो चार्ट्स हैं उनके थ्रू हम समझने की कोशिश करेंगे। सेक्शन नंबर 13 से शुरू होता है यह चैप्टर और पहला सेक्शन जो सेक्शन 13 है वो क्या कहता है? Licence required for manufacture etcetera of intoxicant, यानी कि ये बात कर रहा है लाइसेंस के, जो कि किस चीज का हो सकता है? इंटॉक्सिकेंट का। इंटॉक्सिकेंट का मतलब क्या होता है? हमने सेक्शन 2 में देखा था कि इंटॉक्सिकेंट का मतलब होता है कोई भी ऐसी चीज जो हमें इंटॉक्सिकेट करे, यानी कि जिससे हमें नशा हो। हो सकता है वो लिक्विड फॉर्म में हो, हो सकता है वो सॉलिड फॉर्म में हो। मोस्टली इंटॉक्सिकेंट को हम समझते हैं लिक्विड फॉर्म में, ठीक है सर। और ये लाइसेंस इंटॉक्सिकेंट्स का है, लेकिन किस चीज के लिए है? तो मैन्युफैक्चर के लिए, यानी कि उनके बनाने के लिए। अब हम देखते हैं ये क्या कह रहा है। इसका पॉइंट नंबर एक कह रहा है no intoxicant shall be manufactured और कलेक्टेड, यानी कि किसी भी प्रकार की कोई शराब ना बनाई जाएगी ना कलेक्ट की जाएगी। No hemp plant shall be cultivated, किसी भी प्रकार का भांग का पौधा कल्टीवेट नहीं किया जाएगा, यानी कि उगाया नहीं जाएगा। No tari producing tree shall be tapped और tari shall be drawn from any tree. ताड़ी जो मैंने आपको सेक्शन नंबर 2 में बताया था कि ताड़ी का एक पेड़ होता है जिसके जूस को निकाल के शराब बनाई जाती है, उसको पेड़ के ऊपर कट लगा के। तो ये कह रहा है, पहले वाले ने कहा कि भाई किसी भी प्रकार को शराब को बनाया नहीं जाएगा, अपने कब्जे में नहीं रखा जाएगा। इसका पॉइंट बी कह रहा था कि किसी भी प्रकार के भांग के पौधे को कल्टीवेट नहीं किया जाएगा, यानी कि उगाया नहीं जाएगा। इसका पॉइंट नंबर 3 कह रहा है कि किसी भी ताड़ी के पेड़ को क्या नहीं किया जाएगा, कट नहीं किया जाएगा, या उस पर क्या नहीं किया जाएगा, टैप नहीं किया जाएगा, उसमें छेद करके उससे जूस नहीं निकाला जाएगा और उससे ताड़ी नहीं निकाला जाएगा। पॉइंट नंबर डी कह रहा है no liquor shall be bottled for sale, किसी भी प्रकार की शराब को बोतलों में नहीं भरा जाएगा बेचने के लिए। उसके बाद पॉइंट नंबर ई कह रहा है no distiller और brewery shall be construed for working, किसी भी प्रकार की डिस्टिलरी या ब्रूअरी को क्या नहीं किया जाएगा, बनाया नहीं जाएगा। किस काम के लिए, मैं आपको बताता हूं। अब सबसे पहला सवाल यहीं से हम लोग समझ लेते हैं कि डिस्टिलरी और ब्रूअरी के बीच में फर्क क्या होता है। तो डिस्टिलरी का मतलब यह होता है कि अगर आपने किसी भी शराब को ऐसे बना रहे हैं कि आपने एक पानी लिया, पानी के अंदर शराब बनाने के मटेरियल्स को डाला और पानी को बहुत ज्यादा उबाला उससे जो एवापोरेशन निकला यानी उससे जो भाप निकली, उस भाप को कलेक्ट करके जब आपने शराब बनाई तो उस प्रोसेस को कहते हैं डिस्टिलरी। और ब्रूअरी का मतलब क्या है सर? ब्रूअरी का मतलब होता है जैसे बियर बनती है, यानी कि आपने ज्वार लिया, उसको पानी में डाला और उसको एक महीने के लिए एक लकड़ी के बक्से में सड़ने के लिए छोड़ा और उससे सड़ के जो वो मटेरियल तैयार हुआ वो बन के बना बियर, तो उसको कहते हैं ब्रूअरी। यानी ब्रूअरी में क्या किया जाता है, उसको एक कंटेनर में बंद करके सड़ाया जाता है, कुछ समय के लिए उसमें फ्लेवर्स ऐड होने दिए जाते हैं। सड़ाना शब्द शायद थोड़ा गलत है, बहुत लोग हर्ट हो जाएंगे। और जो हमारी डिस्टिलरी होती है उसका मतलब क्या होता है, उसको उबाल के गर्म करके उसके वेपर्स को कलेक्ट करके जो ड्रिंक बनाई जाए उसको कहते हैं डिस्टिलरी। तो ये दोनों में फर्क है। तो यहां पे क्या कह रहा है, किसी भी डिस्टिलरी या ब्रूअरी को क्या नहीं किया जाएगा, काम में नहीं लाया जाएगा। और उसके बाद पॉइंट नंबर एफ कह रहा है, no person shall use, keep और have is in possession any material, style, utensil, implement, apparatus whatsoever for the purpose of manufacturing any intoxicant other than tari except under the authority subject to the terms and conditions of a license granted under this act. ये केवल इतना कहने की कोशिश कर रहा है कि ये जो पांच कंडीशंस है, यानी कि ये जो छह चीजें हैं, ये कोई इंसान नहीं करेगा। छठवीं चीज क्या है कि कोई भी पर्सन क्या नहीं करेगा, अपने पोजेशन में यानी कि अपने कब्जे में नहीं रखेगा। क्या नहीं रखेगा सर? कोई भी शराब बनाने वाला सामान, कोई भी शराब को उबालने वाला सामान, उसके बर्तन, उसको बनाने के मटेरियल्स, ज्वार बाजरा, इस टाइप की जो चीज जो स्पेसिफिकली शराब बनाने के लिए पर्पस के लिए हो, वो उसको अपने कब्जे में नहीं रखेगा, एक्सेप्ट किसका, ताड़ी बनाने के लिए। यानी कि जिस पर्सन के पास ताड़ी बनाने, ताड़ी की शराब बनाने का लाइसेंस है वो वो रख सकता है, उसके अलावा कोई भी पर्सन नहीं रखेगा। कब तक नहीं रख सकता कोई पर्सन, वो यहां पे दिया हुआ है, ये जो एक्सेप्शन यहां पे लगा हुआ है, ये एक्सेप्शन क्या कह रहा है, under the authority and subject to the terms and conditions of a licence granted in that behalf. वो तब तक नहीं रख सकता जब तक कि कोई लाइसेंस उसको इस बिहाफ में ना मिला हो और जब तक कि वो टर्म्स एंड कंडीशंस जो कि उस लाइसेंस में उसको बताई गई थी वो उसने फुलफिल ना कर ली हो। तो बेसिकली ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ये सारे के सारे काम बिना लाइसेंस के अलाउ नहीं है। इसको आगे हम और अच्छे से सिंप्लीफाइड टर्म्स में समझेंगे, अभी हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इस सेक्शन में हमें देखने को मिलते हैं दो प्रोवाइजो। दो प्रोवाइजो क्या कह रहे हैं sir, provided that the state government may by notification declare that the provisions of this section shall not apply in any area specified in this behalf to the tapping of tari producing tree और the drawing of tari subject to such conditions as it may prescribe. यानी कि ये क्या कह रहा है, स्टेट गवर्नमेंट जो है वो क्या कर सकती है, ये जो सेक्शन है, इस सेक्शन ने ये बोल दिया कि भाई कोई भी इंसान ये ऊपर दिए गए काम नहीं कर सकता जब तक उसके पास लाइसेंस ना हो और जब तक उसने लाइसेंस की कंडीशंस को फुलफिल ना कर दिया हो। फर्स्ट प्रोवाइजो जो है, प्रोवाइजो नंबर वन, वो हमें क्या बता रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकाल के बोल सकती है कि ये सेक्शन जो है कुछ लोगों के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। वो कौन से लोग होंगे जो डील कर रहे होंगे ताड़ी के पेड़ से शराब बनाने के लिए, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो ताड़ी से रिलेटेड जो शराब बनाने वाले लोग हैं उनको कोई एक्सेप्शन दे सकती है। उसके बाद दूसरा नंबर का प्रोवाइजो हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहा है, प्रोवाइजो नंबर टू कह रहा है provided further that the state government may by notification declare that the provisions of this section shall not apply in such areas as may be specified in this behalf to the manufacture of liquor for home consumption subject to such conditions as it may prescribe. यानी कि प्रोवाइजो नंबर वन में उसने क्या किया था, कुछ लोगों को छूट दी थी जो ताड़ी के पेड़ से शराब बना रहे थे। प्रोवाइजो नंबर टू में उसने इन जनरल छूट दी है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकाल के क्या कर सकती है, ये बोल सकती है कि ये सेक्शन जो अप्लाई नहीं होंगे उन लोगों के ऊपर जो शराब को क्या कर रहे हैं, बना रहे हैं, किस लिए बना रहे हैं, होम कंजम्पशन के लिए।
इस बात को बेचने के लिए नहीं है, कोई एक्सेप्शन नहीं है बेचने के लिए। अगर आप अपने घर पे इस्तेमाल करने के लिए शराब को बना रहे हैं तो स्टेट गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन निकाल के आपको इसका बचाव दे सकती है कि आपको लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसको हम जरा आराम से आसान भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। हमने क्या देखा है सेक्शन नंबर 13 में? भाई सेक्शन नंबर 13 में हमें सर छह काम बताए गए थे और वो छह काम करने के लिए आपको लाइसेंस की जरूरत है। छह काम कौन से हैं भाई? किसी भी प्रकार की शराब को आपको बनाना नहीं है और अपने पास समेट के रखना नहीं है, किसी भी भांग के पौधे को क्या नहीं करना है, उगाना नहीं है, कल्टीवेट नहीं करना है, कोई भी ताड़ी प्रोड्यूसिंग ट्री यानी कि कोई भी पाम ट्री जिससे ताड़ी की शराब निकलती है उसमें छेद करके शराब निकालनी नहीं है। उसके बाद जो है किसी भी शराब को बोतलों में भरना नहीं है बेचने के पर्पज से। उसके बाद किसी भी डिस्टिलरी या ब्रूअरी, डिस्टिलरी और ब्रूअरी का मतलब क्या होता है, जहां पे शराब खोल के बनती है या सड़ा के बनती है, डिस्टिलरी या ब्रूअरी को काम पे नहीं लगाना है यानी कि उसको चालू नहीं करना है। उसके बाद किसी भी पर्सन को इस बात का राइट नहीं है कि वो किसी भी प्रकार का मटेरियल जैसे शराब बनती हो या शराब को बनाने वाले बर्तन या उसकी मशीनरी अपने पोजेशन में रखे। और ये छह की छह चीज वो कब तक नहीं कर सकता, वो तब तक नहीं कर सकता जब तक कि उसके पास एक लाइसेंस ना हो जो कि इस अथॉरिटी ने दिया हो, जो अथॉरिटी इसके लिए बनाई गई है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। यानी कि हमें पॉइंट नंबर वन क्लियर है। इसके बाद आगे हमें देखने को मिलते हैं दो प्रोवाइजो, वो यहां पे लिखे हुए हैं। पहला प्रोवाइजो क्या बोल रहा है? ये पहला प्रोवाइजो बोल रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकाल के ये बोल सकती है कि इस सेक्शन के प्रोविजन कहां अप्लाई नहीं होंगे, ताड़ी के मैटर में कुछ लोगों के ऊपर अप्लाई नहीं होंगे। और प्रोवाइजो नंबर टू क्या बोल रहा है? प्रोवाइजो नंबर टू बोल रहा है कि सर ये जो है ना, इसके जो ये जो सेक्शन हमने ऊपर देखा कि लाइसेंस की जरूरत पड़ेगी, स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकाल के बोल सकती है कि यहाँ पे लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसको? उसको नहीं पड़ेगी सर जो कि लिकर अपने घर पे यूज करने के लिए बना रहा है, यानी कि घर पे बनाने के लिए जो शराब है उसके लिए अगर बना रहा है तो स्टेट गवर्नमेंट अगर चाही तो ही वो काम कर सकती है, अदरवाइज नहीं। अगले सेक्शन पे जंप करते हैं जो कि हमारा सेक्शन नंबर 14। ठीक है सर, सेक्शन नंबर 14 क्या कह रहा है? एस्टैब्लिशमेंट और licensing of distilleries and warehouses. यानी कि ये क्या कह रहा है? एस्टैब्लिशमेंट और लाइसेंसिंग, यानी कि कैसे एस्टैब्लिश किया जाएगा जो आपकी डिस्टिलरी है, जैसे मैंने आपको बताया डिस्टिलरी का मतलब, और किसको किया जाएगा? वेयर हाउसेस को। वेयर हाउस का मतलब क्या होता है? वेयर हाउस का मतलब ये होता है कि जहां पे आप सामान को स्टोर करते हैं, बड़े स्टॉक्स में रखते हैं। ठीक है, तो ये क्या कह रहा है? एक्साइज कमिश्नर में, अब यहां पे मेन रोल किसका आ गया? एक्साइज कमिश्नर का। एक्साइज कमिश्नर में यहां पे शेल नहीं लिखा है, मे लिखा है। मे का मतलब कर सकता है अगर उसको सही लगा तो। तो एक्साइज कमिश्नर क्या कर सकता है? Establish a distillery in which spirit may be manufactured under licence granted under section 13 on such conditions as the state government may impose. पहला पार्ट क्या बोल रहा है कि अगर एक्साइज कमिश्नर को लगा तो एक्साइज कमिश्नर क्या कर सकता है? एक डिस्टिलरी, डिस्टिलरी का मतलब क्या होता है जो हमें पता है ऑलरेडी, डिस्टिलरी एक वो क्या कर सकता है? एस्टैब्लिश कर सकता है in which spirit may be manufactured. अब स्पिरिट क्या होती है सर? स्पिरिट भी कई सारी शराबों में इस्तेमाल होती है, कई सारी अल्कोहलिक प्रोडक्ट्स को भी स्पिरिट कहा जाता है। स्पिरिट को अगर आम भाषा में समझाएं तो उसका मतलब होता है जिसमें अल्कोहल की हाई कॉन्सेंट्रेशन वैल्यू हो, जैसे कि बियर में आप लोग देखते हैं सात आठ परसेंट अल्कोहल होता है, वैसे ही स्पिरिट जो होगी उसमें सत्तर अस्सी साठ सत्तर अस्सी परसेंट अल्कोहल होगा, वो बहुत स्ट्रांग होती है और कई बार स्पिरिट को डायरेक्टली अल्कोहलिक कंजम्पशन के लिए नहीं होता है। तो ठीक है सर, यहां पे क्या कह रहा है कि भाई एक्साइज कमिश्नर जो है वो अगर चाहे तो एक डिस्टिलरी को स्टैब्लिश कर सकता है स्पिरिट बनाने के लिए, और क्या कह रहा है? Under a licence granted under section 13, और वो ऐसे ही अपने मुंह से तो बोल नहीं देगा। हमने इससे पहला जो सेक्शन पढ़ा सेक्शन नंबर 13, उसके अंडर एक लाइसेंस ग्रांट करके वो क्या स्टैब्लिश कर सकता है? एक डिस्टिलरी को एस्टैब्लिश कर सकता है। अब उसके बाद यहाँ पे उसने क्या किया, पॉइंट नंबर ए में एस्टैब्लिश किया, तो पॉइंट नंबर बी में उसने क्या कर दिया, उसको डिसकंटिन्यू, डिसकंटिन्यू, यानी कि अगर उसके पास ये ताकत थी कि वो उस डिस्टिलरी को बना सकता था, तो उसके पास ये भी ताकत है कि वो, वो उस डिस्टिलरी को बिगाड़ सकता है। तो ये पॉइंट नंबर बी उसके बारे में बात कर रहा है। पॉइंट नंबर सी क्या कह रहा है, एक्साइज कमिश्नर में licence on such conditions as the state government may impose the construction and working of any distillery और ब्रूअरी, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट ने जो नियम बनाए हैं उन नियमों को ध्यान में रखते हुए एक एक्साइज कमिश्नर क्या कर सकता है, एक एक्साइज कमिश्नर जो है लाइसेंस ग्रांट कर सकता है। किस लिए? आ, वो कंडीशंस को फुलफिल करने के बाद जो कि स्टेट गवर्नमेंट ने लगाई हैं, the construction and working of any distillery, यानी कि कोई डिस्टिलरी या ब्रूअरी जो काम कर रही है उसके एक जुरिस्डिक्शन में, उसके ऊपर वो क्या लगा सकता है, एक लाइसेंस दे सकता है कि हाँ भाई मैं तुम्हें लाइसेंस ग्रांट करता हूं कि तुम अपनी ब्रूअरी बना लो, डिस्टिलरी बना लो और उसमें शराब भी बना लेना। लेकिन वो ये लाइसेंस कब ग्रांट करेगा, जब वो कंडीशंस जो है जो स्टेट गवर्नमेंट ने प्रिस्क्राइब करी है जब वो फुलफिल हो रही हो तो। ठीक है सर, बात क्लियर है। उसके बाद डी क्या है, एस्टैब्लिश और licence a warehouse wherein any intoxicant may be deposited and kept without payment of duty but subject to payment of such fee as the state government may direct. अभी क्या कह रहा है, एक्साइज कमिश्नर के पास एक और पावर है। एक्साइज कमिश्नर के पास ये पावर है कि वो क्या कर सकता है, वो एस्टैब्लिश कर सकता है या लाइसेंस कर सकता है, यानी कि वो खुद बना सकता है या तो वो किसी तीसरे पर्सन को लाइसेंस दे सकता है कि मैं तुम्हें ऑथराइज करता हूं कि तुम एक वेयर हाउस बनाओ जहां पे क्या होगा, शराबों को रखा जाएगा, यानी कि जितने भी इंटॉक्सिकेंट्स आएंगे वो वहां पे स्टॉक में रहेंगे और वहीं से फिर आगे जाके डिस्ट्रीब्यूट होंगे। ये एक्साइज कमिश्नर अपने जुरिस्डिक्शन में रखेगा तो एस्टैब्लिश करेगा, अगर किसी तीसरे पर्सन को देगा तो वो लाइसेंस ग्रांट करेगा। ठीक है सर, ये बात भी हमें क्लियर है। उसके बाद जो है जैसा कि स्टेट गवर्नमेंट बताए वैसा वो उससे फीस भी वसूलेगा उस काम के लिए। अगर वो खुद स्टैब्लिश करता है तो उसको फीस वसूलनी पड़ेगी, अगर वो किसी थर्ड पर्सन को देता है तो क्या होगा, उसके ऊपर ड्यूटी लगेगी, यानी कि टैक्स से कुछ एग्जेम्पशन भी कर सकता है, लेकिन ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है। और उसके बाद जब यहाँ पे जो डी पॉइंट है, जब उसने यहाँ पे स्टैब्लिश किया है वेयर हाउस को, तो यहाँ पे वो उसको क्या कर सकता है, डिसकंटिन्यू कर सकता है। सेम ए और बी वाला है। यहाँ पे इसने क्या किया था, किसी जो है डिस्टिलरी को स्टैब्लिश किया था स्पिरिट बनाने के लिए और बी में उसको डिसकंटिन्यू किया था। डी में उसने क्या किया, एक वेयर हाउस को स्टैब्लिश किया, तो उसने ई में उसको क्या कर दिया, डिसकंटिन्यू कर दिया। बहुत सिंपल सी बात थी सर, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं था। आप फटाफट देख लेते हैं क्या कह रहा है। सेक्शन नंबर 14 केवल इतना कह रहा है कि जो एक्साइज कमिश्नर है वो स्टैब्लिश कर सकता है, लाइसेंस ग्रांट कर सकता है और डिसकंटिन्यू कर सकता है। ए में और डी में क्या कर रहा है, वो स्टैब्लिश कर रहा है, यहां पे डिस्टिलरी को कर रहा है और यहां पे किसको कर रहा है सर, यहां पे कर रहा है वेयर हाउस को। और यहां पे जो है बी में और ई में ये क्या कर रहा है, डिसकंटिन्यू कर रहा है। यानी कि हमें तुरंत पता चल गया कि सर एक्चुअल में चीज क्या हो रही है। और बाकी के बीच वाले में क्या कर रहा है, लाइसेंस ग्रांट कर रहा है। यानी कि ये सेक्शन हमारा पूरा का पूरा डिकोड हो चुका है। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि सेक्शन नंबर 15 क्या कह रहा है। इसको तो समझाने की भी जरूरत नहीं है। ये क्या कह रहा है, payment of duty on removal from distillery, brewery और place of storage without a sanction of the state government. ये क्या कह रहा है, without the sanction of the state government. ये कौन सा सैंक्शन है सर? ये वो सैंक्शन नहीं है जो अमेरिका ने नॉर्थ कोरिया के ऊपर लगाया था, ये वो सैंक्शन है जो कि आपको सैंक्शन करानी पड़ती है अपनी लीव, यानी कि सैंक्शन का मतलब हुआ अप्रूवल या परमिशन। तो यहां पे क्या लिखा हुआ है, without the sanction of the state government no intoxicant shall be removed from any distillery, brewery, warehouse और other place of storage established और licensed under this Act unless the duty if any payable under the chapter 5 has been paid or bond has been executed for the payment thereof. अभी क्या कह रहा है, यहां पे बात थोड़ी अलग है, ये बात कर रहा है पेमेंट की। चलिए यहां पे देख लेते हैं हम लोग कि पेमेंट का क्या लेना देना है। ये कह रहा है कि भाई किसी भी प्रकार की कोई भी शराब जो है वो बिना गवर्नमेंट के परमिशन के किसी भी कहां से, किसी भी डिस्टिलरी, ब्रूअरी, वेयर हाउस या अदर प्लेस ऑफ स्टोरेज, यानी कि कोई भी ऐसी जगह जहां पे शराब बन रही है वहां से, यानी कि इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कि मैं अगर चाहूं तो मैं किसी भी शराब की बोतल को उसकी फैक्ट्री से या वो जहां स्टोरेज हाउस में है, वेयर हाउस में, वहां से या किसी और तीसरी जगह जहां वो स्टोर करी गई है वहां से तब तक नहीं निकाल सकता जब तक कि मैंने ना कर, क्या कर दिया हो, पेमेंट कर दिया हो। ये देखिए यहां पे लिखा हुआ है जब तक कि जो है वहां पे पेबल ना हो गया हो, यानी कि पे ना कर दिया गया हो, क्या वो टैक्स या ड्यूटी जो इंपोज करी गई थी, यानी कि वो कर जो लगाया जाता है, वो टैक्सेस जो लगाए जाते हैं, वो पैसा जो आपको देना होता है, जब तक कि वो टैक्सेस पेबल ना हो किसी लाइसेंस अथॉरिटी से, उसकी अथॉरिटी से आप शराब को नहीं निकाल सकते या उसको एक जगह से दूसरी जगह डिस्प्लेस नहीं कर सकते हैं। पहले आपको क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा ड्यूटीज और टैक्सेस का, जो कि चैप्टर 5 में जिसका बहुत डिटेल में जिक्र है, जिसको हम पढ़ेंगे, जो कि हमारा अगला चैप्टर है। और उसके बाद जो है अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट किया हो, सीआरपीसी में हम बॉन्ड को पढ़ते हैं, यानी कि या तो आपने पेमेंट कर दिया हो तब आप उस बोतल को वहां शराब की दुकानों से, शराब की दुकानों से तो नहीं, जो वेयर हाउस है या जो फैक्ट्री है शराब की, वहां से आप बोतलों को लेके जा सकते हैं। अगर आपने पैसे नहीं दिए यानी कि आपने टैक्स पे नहीं किया तो आपको क्या एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, एक बॉन्ड। बॉन्ड क्या होता है सर? बॉन्ड में आपने क्या किया, प्रॉमिस किया कि हाँ भाई मैं इतना इतना पैसा पे कर दूंगा, अगर मैं नहीं कर पाया तो मेरी जगह ये श्योरिटी है, या मैंने अपनी ये जमीन रख दिया, अटैच कर दिया, ये अगर नहीं हुई तो मेरी जमीन को बेच देना। बस इतनी सी बात यहाँ पे करी गई है। तो यहाँ पे हमें ऐसा कुछ भी मेजर देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 16। सेक्शन नंबर 16 फिर भी एक बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, क्या है देखते हैं। पोजेशन ऑफ इंटॉक्सिकेंट जनरली। अब ये बात कर रहा है कि इंटॉक्सिकेंट इन जनरली, यानी कि शराब जो है, हम इसको हर जगह शराब ही बोलेंगे ताकि आपको अच्छे से शराब अ, समझ में आए। ये जो शराब है वो पोजेशन में कब कहां कैसे हो सकती है, चलिए समझने की कोशिश करते हैं। The state government may by notification prescribe a limit of quantity for the possession of any intoxicant, यानी कि सेक्शन नंबर 16 का सब क्लॉज 1 हमें क्या बता रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट यानी कि राज्य सरकार एक नोटिफिकेशन निकालेगी और नोटिफिकेशन में वो क्या बताएगी, नोटिफिकेशन में वो ये बताने वाली है कि एक limit of quantity of possession of any intoxicant, यानी कि एक शराब को होल्ड करने का कितना आपको परमिशन है, यानी कि कितना आप पोजेशन में रख सकते हैं, कितनी क्वांटिटी आपके पोजेशन में रह सकती है, उसका जिक्र कौन करेगा, स्टेट गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन निकाल के। प्रोवाइडेड क्या कह रहा है, provided that different limits may be prescribed for different qualities of the same article. अब यहां पे ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये कह रहा है इसका प्रोवाइजो, पहले तो स्टेट गवर्नमेंट बताएगी कि कौन कितना रख सकता है शराब, कितनी क्वांटिटी शराब में रह सकती है। स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो वो क्या कर सकती है, डिफरेंट लिमिट यानी कि अलग-अलग लिमिट बता सकती है कि भाई विस्की है, अब यहां पे क्या लिखा है, may prescribe for different quantities of same article, इसका मतलब अलग-अलग क्वालिटी जो है सेम आर्टिकल की। जैसे विस्की है, विस्की एक सेम आर्टिकल है लेकिन उसकी बहुत अलग-अलग क्वालिटीज हैं, तो अगर वो चाहे तो स्टेट गवर्नमेंट बता सकती है कि ये सस्ती वाली जो विस्की है इसके लिए आप क्या करेंगे, ये जो सस्ती वाली बियर या विस्की है इसके जो लिमिट है वो है 5 लीटर, और जो महंगी वाली विस्की या बियर है उसका लिमिट है कितना, 3 लीटर। तो इस तरीके से उसने बता दिया कि आप इतना स्टोर कर सकते हैं, और ये पावर किसके पास है, स्टेट गवर्नमेंट के पास है, और ये पावर को एक्सरसाइज कैसे करेगी, एक नोटिफिकेशन को निकाल के। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, सब क्लॉज टू को देखते हैं। No person shall have in his possession any quantity of intoxicant in excess of the limit prescribed under subsection 1 except under the authority and in accordance with the terms and conditions of. अब ये क्या कह रहा है, किसी भी पर्सन के पास ऊपर जो सबसेक्शन वन में क्वांटिटी बताई गई है उससे ज्यादा शराब नहीं होनी चाहिए, लेकिन आखिरी में यहां पे एक डाल दिया except in accordance with the terms and conditions of, यहां पे लगा एक एक्सेप्शन। एक्सेप्शन क्या बताने की कोशिश कर रहा है कि आप रख सकते हैं बताई हुई क्वांटिटी से ज्यादा भी, वो नीचे क्या है उसका जिक्र है, जब तक कि आपके पास एक लाइसेंस है for the manufacture, cultivation, collection, sale और सप्लाई ऑफ सच इंटॉक्सिकेंट, यानी कि आप रख सकते हैं जो क्वांटिटी से ज्यादा है अगर आपके पास एक लाइसेंस है। किसने दिया है वो? स्टेट गवर्नमेंट के एक ऑफिसर ने दिया, तो बात एक तरह से कंप्लीट हो गई कि अगर स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर ने आपको एक लाइसेंस ग्रांट किया है और उसने ये बोला है कि भाई साहब आप जो है क्या कर सकते हैं, मैन्युफैक्चर का लाइसेंस है, यानी कि आप बना सकते हैं, उगा सकते हैं, कलेक्ट करके रख सकते हैं, बेच सकते हैं या सप्लाई कर सकते हैं ऐसे किसी शराब को, तो आप ये काम कर सकते हैं प्रिस्क्राइब्ड लिमिट से ज्यादा का भी। उसके बाद a pass for the import, export और ट्रांसपोर्ट ऑफ सच इंटॉक्सिकेंट, अगर आपके पास कोई पास है, पास हमने कल के वीडियो लेक्चर में देखा था, यानी कि जो लास्ट वीडियो लेक्चर आया था चैप्टर थ्री का, उसमें हमने देखा था पास का मतलब क्या होता है, यानी कि अगर आपको कभी एक जगह से दूसरी जगह शराब को लेकर जाना है तो आपको जरूरत पड़ती है पास की। तो ये यहाँ पे यही बात कह रहे हैं कि अगर आपके पास पास है तो भी आप क्या कर सकते हैं, प्रिस्क्राइब्ड लिमिट से ज्यादा जा सकते हैं। अब permit granted under this act या फिर कोई एक स्पेशल परमिशन आपको सरकार की तरफ से मिली हो तब भी आप प्रिस्क्राइब्ड लिमिट से ऊपर जा सकते हैं। ठीक है सर, उसके बाद हमारा सबसेक्शन थ्री क्या कहता है, subsection two shall not apply to any foreign liquor. अभी क्या कह रहा है, ऊपर जो हमने पढ़ा वो किसी फॉरेन लिकर पे अप्लाई नहीं होगा। फॉरेन लिकर का मतलब क्या होता है, विदेशी शराब जो कि इंडिया में बन रही है, ये हमने सेक्शन टू वाले वीडियो में डील किया था। तो अब ये क्या कह रहा है, जो सबसेक्शन टू है वो अप्लाई नहीं होगा फॉरेन लिकर में। वो कौन सी foreign liquor, which is in the possession of any common carrier और वेयर हाउसमैन एज सच। यानी कि ये क्या कह रहा है कि भाई ये जो लिमिट वाला जो खेल है ना और ये जो एक्सेप्शन वाला खेल है, ये दोनों का दोनों अप्लाई नहीं होगा किस चीज पे, कोई ऐसी फॉरेन लिकर पे जो किसी कॉमन कैरियर या वेयर हाउसमैन। कॉमन कैरियर का मतलब क्या होता है, जो शराब को लेके जा रहा हो, और वेयर हाउसमैन का मतलब क्या होता है, यानी कि जो वेयर हाउस का मालिक हो, केयर टेकर हो, जो वहां पे प्रेजेंट हो, अगर उन दोनों के पोजेशन में वो शराब है तो ये रूल अप्लाई नहीं होगा कि भाई लिमिट इतनी होनी चाहिए। ठीक है सर, और उसका जो पार्ट बी है वो ओमिट कर दिया गया है। उसके बाद आता है हमारे पास क्या, हमारे पास आता है subsection four. Notwithstanding anything contained in the foregoing subsection, the state government may by notification prohibit the possession of any person or class of person either in the state or any specified area in any of any intoxicant either absolutely or subject to such conditions as it may prescribe. यानी कि ये क्या कह रहा है, स्टेट गवर्नमेंट के पास इस सबसेक्शन में ये पावर है कि वो क्या कर सकती है, प्रोहिबिट कर सकती है। किसको प्रोहिबिट कर सकती है सर? किसी भी इंसान को, यानी कि किसी इकलौते इंसान को या क्लास ऑफ पीपल, यानी कि उसने बोल दिया इस एरिया में रहने वाले सभी लोग या इस एरिया में रहने वाला कि इकलौता ये व्यक्ति को इस तरह की शराब का पोजेशन रखना मना है या किसी भी शराब का पोजेशन रखना मना है। ये स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है। ठीक है, अब यहां पे यही है कि एनी पर्सन और class of person either in the state और एनी स्पेसिफाइड एरिया और एनी इंटॉक्सिकेंट इधर एब्सोल्युटली और सब्जेक्ट टू कंडीशंस, यानी कि वो एब्सोल्युटली प्रोहिबिट कर सकता है कि भाई ये जो इंसान है जो कि कोनी में रह रहा है Bilaspur में, इस पर्सन को अलाउड ही नहीं है कि ये किसी भी प्रकार की शराब का पोजेशन रखे, या वो कर सकती है कि इस पर्सन को इस ब्रांड की शराब को पोजेस करना मना है क्योंकि इसके रिलेटेड क्राइम करता है। और या तो अगर वो चाहे तो वो कुछ कंडीशन इंपोज कर सकती है कि ये इंसान शराब केवल तब पी सकता है जब इसके साथ कोई एक दूसरा अडल्ट व्यक्ति मौजूद हो और वो ज़िम्मेदारी ले कि अगर कुछ गड़बड़ हुई तो वो उसकी ज़िम्मेदारी लेगा। इस तरह के स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो अपनी पावर्स को एक्सरसाइज कर सकती है। आप सेक्शन नंबर 16 को हम फटाफट रिकैप में पढ़ लेते हैं क्या कह रहा। सबसे पहले हमने देखा कि स्टेट गवर्नमेंट जो है नोटिफिकेशन निकाल के लिमिट बता सकती है क्वांटिटी की, पोजेशन ऑफ इंटॉक्सिकेंट यानी कि कितनी शराब अपन अपने पास रख सकते हैं। प्रोवाइजो बता रहा था कि डिफरेंट लिमिट डिफरेंट क्वालिटी के लिए हो सकती है, यानी कि बियर है, अलग अलग किस्म की बियर है तो सबकी अलग है, तो सारी की सारी बियर ही, लेकिन उनकी क्वालिटीज अलग अलग है तो अलग अलग क्वालिटीज पे स्टेट गवर्नमेंट अलग अलग लिमिट सेट कर सकती है। उसके बाद हमारे पास आता है सबसेक्शन 2 जो कि बता रहा बताता है no person should have more than prescribed possession, यानी कि किसी भी पर्सन के पास जितना प्रिस्क्राइब्ड लिमिट है उससे ज्यादा पोजेशन में नहीं होनी चाहिए शराब, लेकिन वो रख सकता है कब, जब उसके पास कोई लाइसेंस हो, पास हो या परमिट हो। एबीसी पॉइंट नंबर क्लियर। उसके बाद हमें क्या मिल देखने को मिलता है, उसके बाद हमें देखने को मिलता है सबसेक्शन 3 जो कि बता रहा है will not apply to any foreign liquor. वो जो है क्या नहीं होगा अप्लाई, ये जो सेक्शन है ये किसी फॉरेन लिकर पे अप्लाई नहीं होगा। वो फॉरेन लिकर कौन सी होनी चाहिए, जो कि पोजेशन में हो, यानी कि जो किसी के कब्जे में हो। वो किसके कब्जे में, कॉमन कैरियर यानी कि जो इंसान लेके जा रहा था शराब को, या फिर किसी वेयर हाउस मैन यानी कि जो वेयर हाउस का मालिक होता है, केयर टेकर होता है, उसके कब्जे में है। उसके बाद आता है सबसेक्शन 4 जो कि बताता है state government notify prohibit person class of person, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट क्या कर सकती है, नोटिफाई कर सकती है थ्रू नोटिफिकेशन, ये बता सकती है कि इन स्पेसिफिक क्लास और क्लास ऑफ पीपल के अगेंस्ट कि ये लोग शराब अपने पास नहीं रख सकते हैं। अब आपको दिखेगा यहाँ पे सबसेक्शन 5 जो कि कई लोग की बेर एक्ट में हो सकता है ना हो, क्योंकि अमेंडमेंट के बाद ऐड हुआ था। ये क्या बताता है हमें, उसको देखने की जरूरत करते हैं। ये कह रहा है कि सेक्शन नंबर 16 के सब क्लॉज 2 के बी के अंतर्गत किसी पास की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। अब ये आपको आपकी बेर एक्ट में नहीं दिखा, हमने पहले रीड नहीं किया था, लेकिन यहां आपको देख के समझ में आ जाएगा। ये क्या कह रहा है कि किसी भी पास की रिक्वायरमेंट नहीं है सेक्शन 16 के सब क्लॉज 2 के पार्ट बी में, जब कभी भी वो किस चीज से रिलेटेड हो, लांदा, हांदिया, from rice and great millet, hand woven liquor and mahua up to 5 litres, scheduled tribe and home use and on religious function. अब ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है मैं आपको बताता हूं। ये कह रहा है कि किसी भी किस्म के पास की जरूरत नहीं पड़ेगी किसी इंसान को जो क्या कर रहा है। पहली बात तो जो लांदा, हांदिया, वो जो राइस मिलेट या ग्रेट मिलेट से बनने वाली शराब है वो ये ऐसा बना रहा है, ऐसी शराब बना रहा है। उसके बाद जो है या कोई ऐसी शराब बना रहा है जो कि हैंड ओवन लिकर है जो कि महुआ से बनती है, यानी से महुआ से बनने वाली कोई शराब बना रहा है, वो कितना हो सकता है उसकी एक लिमिट बता दी है कि 5 लीटर तक अगर कोई व्यक्ति किसी शेड्यूल्ड एरिया में रहने वाला किसी शेड्यूल्ड ट्राइब का व्यक्ति अगर 5 लीटर तक की शराब बनाता है जो कि इन दोनों में से बनी हुई है, तो उस पर्सन को अलाउड है कि वो ऐसी शराब बना सकता है होम पर्पज या होम कंजम्पशन के लिए। वो 5 लीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और इस चीज के लिए उसको किसी पास की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आखिरी में एक चीज और लिखी हुई है कि वो किसी रिलीजियस फंक्शन या रिलीजियस प्रोग्राम के लिए शराब बना रहा है। तो ये बेसिकली हमने सारी बातें पढ़ ली। सबसेक्शन 5 एक बार आसान शब्दों में समझ लेते हैं। शेड्यूल्ड ट्राइब में रहने, शेड्यूल्ड एरिया में रहने वाला कोई शेड्यूल्ड ट्राइब का व्यक्ति अगर कोई शराब बनाता है जो कि आपका महुआ से बनी हो सकती है शराब, या वो क्या हो सकती है ग्रेट मिलेट से बनने वाली लांदा या हांदिया वाली जो शराब है वो कोई इंसान अगर बना रहा है तो उस केस में उस पर्सन को पास की जरूरत नहीं होगी। लिमिट वो 5 लीटर तक ही बना सकता है अपने पोजीशन में रखने के लिए, होम कंजम्पशन के लिए बना सकता है, वो घर पे ही पिएगा और वो किसी रिलीजियस प्रोग्राम या फंक्शन के लिए उस शराब को बना रहा था। अब आता है हमारे पास थोड़ा बड़ा सेक्शन जो कि है थोड़ा साइज में बड़ा और बच्चे देख के घबराते हैं, लेकिन है एकदम मामूली। Licence required for sale of intoxicant, ये बात करता है कि लाइसेंस जिसकी जरूरत आपको पड़ेगी किसी भी इंटॉक्सिकेंट को बेचने के लिए। देखते हैं क्या कह रहा है। No intoxicant shall be sold except under the authority and subject to the terms and conditions of licence granted in that behalf. यानी कि ये क्या कह रहा है, पहली लाइन हमें क्लियर हो गई कि कोई भी जो इंटॉक्सिकेंट है, किसी भी प्रकार की जो शराब है, वो तब तक नहीं बेची जाएगी जब तक उसके लिए आपको लाइसेंस ना दे दिया गया हो। ठीक है सर, अब क्या कह रहा है, उसके बाद हमें प्रोवाइजो मिला। प्रोवाइजो का ए क्या कह रहा है, person having the right to draw tadi from any tree may sell such tadi without a license to person licensed under manufacturer or sell tadi under this act. Point number एक केवल इतना कह रहा है कि जो ताड़ी का पेड़ होता है, जो पाम का पेड़ होता है, भाई वो तो किसी के घर में भी उग सकता है। तो वो कह रहा है कि अगर किसी पर्सन के पास लाइसेंस नहीं है, उसके बावजूद अगर वो ताड़ी का पेड़ से अगर वो इसके लिए राइटफुल है, यानी कि उसका अधिकार बनता है, और अधिकार कब बनेगा, जब आपके घर में ताड़ी का पेड़ उग गया हो, तो आप क्या करोगे उसको, तो आपने क्या किया, आपका अधिकार बनता है उस ताड़ी के पेड़ से, यानी कि उस पाम ट्री से ताड़ी की शराब को, यानी कि ताड़ी को एक्सट्रैक्ट करना। तो वो पर्सन बिना लाइसेंस के उस ताड़ी के पेड़ से क्या कर सकता है, उसको जूस को एक्सट्रैक्ट करके किसी ऐसे पर्सन को बेच सकता है वो जूस जो कि मैन्युफैक्चर करने के लिए ताड़ी की शराब को लाइसेंस्ड हो। यानी कि इस पर्सन के पास जिसके पास ये पेड़ था, ये जो पर्सन है, ये पर्सन जो है ताड़ी से क्या निकाल सकता है, ताड़ी को एक्सट्रैक्ट कर सकता है। उसके बाद ये किसी ऐसे पर्सन को बेचना जरूरी है जिसके पास क्या हो सर, लाइसेंस हो। यानी कि इसके पास भले ही लाइसेंस ना हो, लेकिन जिसको ये बेचेगा उसके पास लाइसेंस होना चाहिए। ये केवल जूस निकाल सकता है लेकिन उससे शराब नहीं बना सकता। पॉइंट नंबर बी क्या कह रहा है, A person under section 13 to cultivate hemp plant may sell without a license to those portions of the plant from which the intoxicating drug is manufactured or produced to any person licensed under this act to deal in the same or to any officer to whom the excise commissioner may prescribe. अब यहाँ पे बात हो रही है किसके बारे में, भांग के बारे में। अब मान लीजिए भांग के पौधे उग गए आपकी जमीन पे, तो आपके पास क्या राइट है कि आप उन भांग के पौधों के उन पार्ट्स को जिससे कि ड्रग्स बनता है, इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग्स, यानी कि नशीले जो पदार्थ हैं जिन, जिस पार्ट ऑफ द भांग के पौधे से बनते हैं, आप उस पार्ट को क्या कर सकते हैं, किसी पर्सन को बेच सकते हैं। वो किस पर्सन को बेचेंगे, उस पर्सन को भेजेंगे जिस, जिसके पास लाइसेंस हो उस भांग के पौधे से भांग बनाने का, उसको बेच सकते हैं, या फिर आप उसको बेच सकते हैं जिसको एक्साइज कमिश्नर बोले कि भैया इसको बेच दो। पॉइंट नंबर क्लियर, इसको हम आगे टेबल में और अच्छे से समझेंगे। Nothing in this section shall apply to the sale of any foreign liquor lawfully procured by any person for this private use, sold by him or on his behalf or on the behalf of his representatives interest upon his quitting a station or after his diseases. अब क्या कह रहा है ये, अब ये सिर्फ इतनी सी बात कह रहा है कि भाई ये जो सेक्शन है ना ये अप्लाई नहीं होगा, यानी कि लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी उन लोगों को शराब बेचने के लिए जो लोग क्या कर रहे हैं, उनके पास शराब थी। वो शराब कौन सी होनी चाहिए, फॉरेन लिकर होनी चाहिए। अगर उसके किसी इंसान के पास फॉरेन लिकर है, एक एग्जांपल से समझते हैं, एक इंसान है जिसके पास फॉरेन लिकर की 50 बोतलें हैं, उसने घर पे एक बार लगा रखा था। अब उसके क्या हुआ, एकदम से उसका ट्रांसफर हो गया कहां पे, किसी फॉरेन कंट्री में, तो अब वो उतनी शराब लेके नहीं जा सकता, तो उसको क्या करना पड़ेगा, अपनी शराब को बेचना पड़ेगा। तो इस पर्पस के लिए इस सेक्शन के बेस पे आपको क्या जरूरत नहीं है, किसी लाइसेंस की जरूरत नहीं है।
और दूसरा क्या है कि अगर वो पर्सन जिसके पास शराब थी उसकी डेथ हो जाती है तो उस केस में भी उसको लाइसेंस की जरूरत नहीं है किस चीज के लिए, बेचने के लिए। उसके जो रिलेटिव्स हैं वो बिना लाइसेंस की उसकी जो शराब थी उसको बेच सकते हैं। इसको आगे हम अच्छे से पढ़ेंगे डेफिनेशन में। उसके बाद हमारे पास सब क्लॉज 2 क्या कह रहा है, on such conditions as the excise commissioner may determine a licence for sale under excise law for the time being in force in other state और unit territories may be deemed to be licence granted in this behalf. ये हमने कल के वीडियो लेक्चर में भी देखा था। ये क्या कह रहा है, ये सिर्फ इतना कह रहा है कि भाई अगर जो है सही लगा, किसको सही लगा, एक्साइज कमिश्नर को। एक्साइज कमिश्नर अब चाहे तो अपने मन से कुछ कंडीशंस को डाल सकता है, और अगर एक्साइज कमिश्नर को सही लगा तो एक्साइज कमिश्नर सर क्या करेगा, जो किसी भी और हमारी कंट्री के पार्ट में कोई लाइसेंस क्या किया गया है, ग्रांट किया गया है। लाइसेंस किस चीज का है, लाइसेंस है सेल का, यानी कि सेल करने के लिए, बेचने के लिए लाइसेंस दिया गया है देश के किसी और कोने में, क्योंकि एक्साइज लॉ स्टेट मैटर है तो अलग-अलग स्टेट अपना अपना लाइसेंस देते हैं। तो अगर हमारे स्टेट के इस एक्ट के जो कोई एक्साइज कमिश्नर है अगर उसको ठीक लगा तो वो उस स्टेट के लाइसेंस को मान सकता है कि हमारे स्टेट में भी एप्लीकेबल है। वो केवल उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वो पर्सन उसको मानना चाहता है कि नहीं। अब Section 17 में और भी सब क्लॉजेस हैं जिनको हम आगे देखेंगे, जो कि अमेंडमेंट से ऐड हुए थे, लेकिन पहले हम इनको समझ लेते हैं। तो यहाँ पे क्या कह रहा है Section 17 का सब क्लॉज 1 कि no intoxicant shall be sold except under, यानी कि कोई भी जो इंटॉक्सिकेंट है वो नहीं बेचा जाएगा जब तक अथॉरिटी उसको क्या ना करे, ऑथोराइज ना करे, या जब तक कि टर्म्स एंड कंडीशंस लाइसेंस के फुलफिल ना हो जाए, जो लाइसेंस आपको बेचने के लिए मिला था। उसके बाद हमें क्या मिला, प्रोवाइजो में पता चला। प्रोवाइजो का पार्ट ए क्या कह रहा है, प्रोवाइजो का पार्ट ए कह रहा है कि किसी भी ऐसे पर्सन के पास जिसके पास राइट है ताड़ी के पेड़ से ताड़ी निकाल के बेचने का राइट है, लाइसेंस नहीं है, तो वो पर्सन क्या कर सकता है, उस ताड़ी को बेच सकता है बिना लाइसेंस के। किसको बेचेगा, किसी ऐसे पर्सन को जिसके पास लाइसेंस हो। एग्जाम्पल क्या है, मेरे घर पे ताड़ी का पेड़ उग गया, मैंने क्या किया, मेरे पास राइट है उससे ताड़ी निकालने का, लेकिन शराब बनाने का मेरे पास राइट नहीं है, तो मैंने क्या किया, उससे ताड़ी निकाली और उस ताड़ी को किसी ऐसे पर्सन को बेचा जिसके पास लाइसेंस था ताड़ी से शराब बनाने का। तो ये हमारा पॉइंट नंबर ए है। पॉइंट नंबर बी बात करता है भांग, हेम्प मतलब होता है भांग। ये क्या कह रहा है, person having right to cultivate hemp without licence, यानी कि किसी ऐसे पर्सन जिसके पास राइट तो है हेम्प को, प्लांट को, यानी भांग के पौधे को कल्टीवेट करने का, लेकिन उसके पास कोई लाइसेंस नहीं है। ऐसा पर्सन कौन हो सकता है, जिसके खेत में क्या हो गया हो, भांग हो गया हो। तो अब वो क्या कह रहा है कि वो पर्सन क्या कर सकता है, ऐसे भांग को किसी ऐसे पर्सन को बेच सकता है, भांग के उस पार्ट को जिससे कि नशीला पदार्थ बनता है, किसी ऐसे पर्सन को बेच सकता है जिसके पास क्या है, मैन्युफैक्चर करने का लाइसेंस है। यानी कि भले ही मेरे पास नहीं था वो मामला, लेकिन भाई मेरे पास अगर वो लाइसेंस है किसी पर्सन से, तो मैं क्या करूंगा, उस पर्सन से खरीद सकता हूं जिसके पास लाइसेंस नहीं था लेकिन उसके घर पे भांग का पौधा उग गया। और यहां पे एक चीज और लग गई, या तो वो उस पर्सन को बेचेगा भांग जिस पर्सन के पास लाइसेंस है, और अगर उसको ऐसा कोई व्यक्ति नहीं मिलता है, या अगर कोई एक्साइज ऑफिसर उसको बताए कि भाई इस पर्सन को बेचो, तो उसको उस पर्सन को बेचना पड़ेगा। यानी कि ताड़ी वाले में केवल एक इंसान था, आप जिसको चाहो बेचो, जिसके पास लाइसेंस होना चाहिए। यहाँ पे एक पर्सन जिसके पास लाइसेंस हो, या तो फिर जिसको एक्साइज ऑफिसर ने बताया हो कि भाई तुम इसको बेचो, तो आपको उसको बेचना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास अगला आता है फॉरेन लिकर। फॉरेन लिकर क्या कह रहा है कि भाई फॉरेन लिकर को आप बेच सकते हो जिसको आपने लीगली लॉफुली प्रोक्योर किया हो। मतलब कि क्या है, अगर आपने लॉफुली उस फॉरेन लिकर को खरीदा तो आप उसको बेच सकते हो बिना लाइसेंस के, और क्या करोगे, जब वो बेच सकता है इंसान जिसने खरीदा था या उसके रिलेटिव बेच सकते हैं, वो कब बेच सकते हैं, जब उस इंसान को आउट स्टेशन मूव करना हो तब, या तो उसकी डेथ हो गई हो। दोनों ही केसेस में शराब बिना लाइसेंस के बेची जा सकती है क्योंकि अब उस शराब का कोई यूज नहीं है। ठीक है सर, अब हम सेक्शन नंबर 17 के सब क्लॉज 2, 3 और उसके बाद 3A और उसके प्रोवाइजो को हम पढ़ेंगे। जरा देखने की कोशिश करते हैं इसमें लिखा क्या है। मैं बेयर एक्ट से आपके लिए रीड कर देता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये कहने की कोशिश क्या कर रहा है। चलिए जरा इसको देखते हैं। हमने जरा ये देख लिया कि भाई सेक्शन नंबर 2 में कंडीशंस क्या लगी हुई हैं। अब यहाँ पे जो है हमारे पास सब, सब सेक्शन 3 है जो कि यहाँ पे है। ये बात करता है किसके बारे में, सेल एंड सप्लाई के बारे में। यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे केवल इतना कह रहा है, the sale of liquor shall be permitted only through a licensed liquor vends which shall not be located within 500 metre radial distance from the outer range of the national और स्टेट हाईवे और service lane along such highways. अब यहाँ पे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, ये जो सबसेक्शन 3 का पॉइंट नंबर ए है इसको स्टार मार्क कर लीजिए क्योंकि इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट अभी आज के वीडियो लेक्चर में और कुछ नहीं है, है लेकिन सबसे नंबर ऊपर यही है क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। ये क्या कह रहा है, ये हमें केवल इतना कह रहा है कि कोई भी लाइसेंस वेंडर, ये बात तो क्लियर है भाई, जिसके पास लाइसेंस है वही शराब बेच सकता है। तो ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसके पास लाइसेंस है वो शराब नहीं बेचेगा। कहां नहीं बेचेगा, 500 मीटर के रेडियल डिस्टेंस। रेडियल डिस्टेंस का मतलब क्या होता है, उसके पूरे के पूरे सर्कल में इस जगह, इस जगह, इस जगह किसी भी डायरेक्शन पे 500 मीटर तक कोई स्टेट या नेशनल हाईवे नहीं होना चाहिए, यानी कि किसी भी स्टेट या नेशनल हाईवे के 500 मीटर के अंतर्गत कोई शराब नहीं बेची जा सकती। Of outer range of a national और स्टेट हाईवे, वो स्टेट और हाईवे का आउटर रेंज, यानी कि ये नहीं कि सड़क के बीच से नाप रहे हैं, सड़क और उसका जो एरिया जो कि आपने एनएचएआई वालों ने कैप्चर करके रखा है उसके डिस्टेंस से लेके 500 मीटर तक कोई शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए। ठीक है, नीदर विजिबल नॉर एक्सेसिबल। अब ये होनी नहीं चाहिए का क्या मतलब है भाई, उसने बहुत बड़ा सा बोर्ड लगा दिया 500 मीटर बाद कि भाई हमारे यहाँ शराब मिलती है, पतली गली है, वहां से आ जाना, तो लोग आने लग जाएंगे। तो उस केस में बोला है ना तो वो शराब की दुकान 500 मीटर तक किसी स्टेट या नेशनल हाईवे के होनी चाहिए और ना ही दिखनी चाहिए, यानी कि वो विजिबली भी नहीं होनी चाहिए और एक्सेसिबल भी नहीं होनी चाहिए, ना वहां से कोई जाके शराब ले सकता हो और ना ही सड़क से जाते वक्त दिखनी चाहिए कि वहां पे कोई शराब की दुकान है। ये पार्ट क्लियर है। अब ये क्या कह रहा है इसका प्रोवाइजो। अब आप लोग बोलेंगे कि सर हमारे शहर से तो बीच से हाईवे निकला हुआ और शराब की पचासों दुकानें हैं, तो इस सेक्शन का जो प्रोवाइजो है वो उसके बारे में बात करता है। वो क्या बताता है, not applicable highways passing municipal area, यानी कि ये उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है, उन हाईवेज के ऊपर जहां जहां पे वो हाईवे किसी म्युनिसिपल एरिया से निकल रहे हैं तब शराब की दुकान हो सकती है, क्योंकि वहां पे लोग भी रहते हैं और उनके बारे में भी सोचना आपको पड़ेगा। ठीक है सर, उसके बाद आता है हमारा बी पॉइंट। बी क्या कह रहा है, notwithstanding anything contained in any judgment, decree, order of any court, tribunal authority, hotels having licence shall be entitled to engage in the supply of liquor to members, guest and other is located near national और स्टेट हाईवे। ये हमें क्या बोल रहा है, ये एक एक्सेप्शन है। ये एक्सेप्शन किसको है, होटलों को, यानी कि दुकानों को इजाजत नहीं है कि वो शराब बेच सकते हैं, लेकिन होटल्स जो हैं वो होटल्स कौन होते हैं, वो वेंडर नहीं होते हैं, वो होते हैं पिलाने वाले, यानी उनका काम क्या है होटल का कि वो शराब को बेच नहीं सकते लेकिन अपने प्रेमाइसिस में शराब को पिला सकते हैं। तो ये जो पॉइंट बी है ये क्या है, ये एक एक्सेप्शन है। ये यही बारे में बात करता है कि होटल्स के पास ये अथॉरिटी है कि वो नेशनल और स्टेट हाईवे के बगल में होते हुए भी अपने गेस्ट को एंटरटेन करके शराब पिला सकते हैं, और ये बात गलत है क्योंकि शराब पीने के बाद भी तो गेस्ट जो है वो गाड़ी लेके कहाँ हाईवे पे ही निकलेगा, तो बात वही सेम हो गई, लेकिन ठीक है अब जो है सो है। ये कौन होने चाहिए? ये जो है नियर हाईवे होने चाहिए। ये इनके लिए कंडीशन क्या है होटल्स के ऊपर कि उनको अपने प्रेमाइसेस के अंदर ही शराब को सर्व करना होगा, वो बाहर ले जाने की इजाजत नहीं दे सकते। उसके बाद आता है point number C, licence to any hotel, common drinking house for sale shall be deemed to be a supply of liquor. अभी क्या कह रहा है, किसी भी होटल को या कॉमन ड्रिंकिंग हाउस को जो लाइसेंस दिया जाता है वो मान लिया जाएगा कि वो क्या है, सप्लाई के लिए भी एक पास है। क्यों है भाई ऐसा? क्योंकि जो ये लोग हैं इन लोगों को बेचने का तो नहीं है, तो इनको सेल का लाइसेंस नहीं मिलेगा, इनको लाइसेंस मिला है पिलाने का, तो इनको कहीं से खरीद के लाना पड़ेगा, तो सप्लाई की तो उनको करना पड़ेगा ना, तो इसीलिए इसको बोल दिया गया कि ये सप्लाई के लिए भी माना जाएगा, उसके लिए भी है। ठीक है सर, ये हमें क्लियर हो गया। और इसका एप्लीकेशन क्या है? All taxes for sale will apply to supply until otherwise provided. ये क्या कह रहा है? For the removal of doubt it is hereby clarified that all taxes, duties, cess and other levies as applicable to sale of liquor shall apply to supply of liquor unless otherwise specified in the act. यानी कि जो भी किसी भी प्रकार का टैक्स किसी को बेचने के लिए लगाया जा रहा है वो उसके ऊपर भी लगेगा जब कभी भी चीजों को सप्लाई किया जाएगा। यानी कि शराब को बेचने के लिए जितना टैक्स लग रहा है उतना ही उसको सप्लाई करने पे भी लगेगा। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें केवल हाईवे वाले को देखना था, वो इंपॉर्टेंट था, वो हमें पता चल चुका है। अब आते हैं सेक्शन नंबर 18 पे। सेक्शन नंबर 18 हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहा है? पावर टू ग्रांट लीज और to right to manufacture etcetera, यानी कि ये लीज देने की बात कर रहा है। कुछ समय के लिए आपको कॉन्ट्रैक्ट में पड़ा होगा, लीज दी जाती है। क्या कहा, क्या कह रहा है ये? The state government may lease to any person on such conditions and for such periods as it may think fit the right. यानी कि स्टेट गवर्नमेंट जो है क्या कर सकता है, किसी भी पर्सन को लीज पे दे सकता है कुछ कंडीशंस लगाने के बाद, कुछ स्पेसिफिक पीरियड के लिए, एज इट थिंक्स फिट। किस चीज का राइट देगा वो, लीज पे क्या देगा वो यहां पे लिखा हुआ है एबीसी। ऑफ मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाइंग बाय होलसेल और ऑफ बोथ, यानी कि वो क्या कर सकता है, मैन्युफैक्चर करने के लिए उसको लीज पे कोई जमीन दे सकता है या कोई प्रॉपर्टी दे सकता है या कोई मटेरियल दे सकता है, या वो क्या करने के लिए, सप्लाई करने के लिए होलसेल पे, ऐसे पर यूनिट नहीं, होलसेल पे सप्लाई करने के लिए। उसके बाद क्या है, ऑफ सेलिंग बाय होलसेल और बाय रिटेल, या वो बेचने के लिए, क्या करने के लिए, होलसेल में बेचने के लिए या रिटेल में बेचने के लिए लीज देगा, या देगा ऑफ मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाइंग बाय होलसेल और both and selling retail any liquor और intoxicating during with within any specified area, या मैन्युफैक्चर करने के लिए या सप्लाई करने के लिए या दोनों के लिए या बेचने के लिए, यानी कि तीनों के तीनों काम के लिए, ये किस जगह पे, intoxicating drug in any specified area. इस बात को ध्यान रखिएगा कि अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो किसी स्पेसिफिक एरिया में, जहां पे यानी कि किसी पर्सन को उसने लीज दी और बोला केवल Bilaspur में तुम्हें बेचने के लिए लीज दी जा रही है, उसके बाहर के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है sir. The licensing authority may grant to a lessee under subsection 1 a license in the terms of his lease, and when there is no condition in the lease which prohibits subletting, may The on the application of the lessee grant a license to the sub lessee approved by the authority. अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कीजिए। ये कॉन्सेप्ट क्या है लीजी और सब लीजी का। मान लीजिए कि ये गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट ने पर्सन वन को क्या बोला कि मैं तुम्हें ये देता हूं कि तुम जो है शराब को बनाओ, कितनी शराब बनाओ, जितनी तुम्हें बनानी है बनाओ, केवल Bilaspur डिस्ट्रिक्ट के लिए। ये पर्सन चाहता है कि मेरी एक फैक्ट्री तो लगी गई है, मेरे नाम पे एक दूसरा पर्सन है वो भी क्या करे एक फैक्ट्री लगा दे, हम दोनों मिलकर बनाएंगे तो बहुत सारी शराब बनेगी। तो ये पर्सन कौन हो गया, लीजी हो गया जिसने लीज ली थी, और ये सब लेसी होगा, यानी कि अगर इस पर्सन को भी शराब बनानी है तो ये सब लेसी हो जाएगा। और अगर स्टेट गवर्नमेंट ने अलाउ नहीं किया है सब लेसी के लिए तो ये जो इंसान है जिसने लीज ली थी ये किसी दूसरे पर्सन को नहीं बोल सकता कि तुम भी मेरे साथ शराब बनाओ। तो उस केस में इसको क्या करना पड़ेगा, उस केस में इसको स्टेट गवर्नमेंट को जाके एक एप्लीकेशन लिखनी होगी, और एप्लीकेशन लिखने के बाद जो है ये केस क्या हो जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो अलाउ कर सकती है, और उसके बाद जो है सब लेसी भी शराब उसके साथ बना सकता है। यानी कि लीज दी गई कि स्टेट गवर्नमेंट ने लीज दी एक पर्सन को, वो पर्सन किसी दूसरे पर्सन को भी लीज पे कुछ काम करवा सकता है। यही कहा गया है इसके अंदर जो हमने पढ़ लिया है। स्टेट गवर्नमेंट जो है वो किसी पर्सन को दे सकती है लीज, वो क्या करेगी उसके ऊपर कंडीशन इंपोज कर देगी। मैन्युफैक्चरिंग की लीज हो सकती है, सप्लाइंग की, सेलिंग की हो सकती है, मैन्युफैक्चरिंग सप्लाइंग इन सब चीजों का हो सकता है जो कि किसी स्पेसिफिक एरिया में होना चाहिए। यानी कि ये बात भी हमारी क्लियर हो गई है। तो आगे का जो हमारा पोर्शन है वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, आज ही रिकॉर्ड होगा लेकिन आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबे नहीं करने हैं। आज के इस पोर्शन में अगर आपको कोई डाउट रह गया तो आप हमें बता सकते हैं। अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए all the very best, keep studying and keep working hard. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।